नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है गुरुमुखी साधना चैनल पर और मैं ज्ञानूराम आशा करता हूँ कि आप सभी भाई बहन अच्छे होंगे, वह स्वस्थ होंगे। मित्रों, आप सभी के सामने मैं आज जिन्नात जिन्नात सिद्धि का मंत्र लेके आया हूँ। जिन्नात होते हैं मित्रों, ये जिन्नों से काफ़ी पावरफुल होते हैं, ठीक है, ये पावरफुल शक्ति होती है और ये जो हैं पाक भी होते हैं, नापाक भी होते हैं, ठीक है। आज जो मैं बता रहा हूँ जिन्नात, ये जिन्नात काफ़ी हद तक पावरफुल है और बहुत ही अचूक है। आप सभी को पता है, जैसे कि चीज़ मैं देता हूँ एकदम मंत्र डालूंगा वही डालूंगा जो काम करता हो और एकदम पावरफुल वाली डालूंगा। और मैं मेरी क्षमता अनुसार और मेरे ज्ञान के अनुसार एकदम एकदम गलत चीज़ नहीं डालता। क्यों नहीं डालता हूँ? क्योंकि आप लोग बच के रहे, परमार्थ के मार्ग पे चल रहे हैं, परमात्मा को प्राप्त कीजिए। उन पर तो हम कुछ भी नहीं रखा भाई, सीधी बात है। इस जन्म में काम देंगे, अगले जन्म में नहीं देंगे काम। फिर मरोगे तो ये पकड़ लेंगे, नहीं तो मरोगे तो ये नहीं पकड़ते हैं, फिर सीधे जाते हैं। भगवान की भक्ति की होती है या कोई देवता की भक्ति की होती है तो उसमें चले जाते हैं, ठीक है। लेकिन इसकी साधना करोगे आप, इसको साधोगे तो यही बनोगे, ठीक है। तो आज का जो मंत्र है वो भी आपको दे देता हूँ मैं, और इसका पूरा विधि विधान, पूरा तरीका बताता हूँ। पूरा वीडियो देखिए, वीडियो के साथ बने रहें, पूरा मंत्र विधान आपको बता देता हूँ। तो आपको मित्रों इसमें एक विशेष दिन ध्यान रखना है, ठीक है। और ये एक ही दिन की साधना है। आपको पता है कि मैं ज़्यादातर साधना एक ही दिन की देता हूँ, लेकिन अगर किसी की बात नहीं, नज़र नहीं खुली और ऊर्जा नहीं है तो ये नहीं आएगा। आएगा फिर भी ये गड़बड़ करेगा आपके साथ। ऊर्जा नहीं होगी तो ये उत्पन्न नहीं हो सकता है। वहाँ पर आएगा तो मतलब आपको अनुभव होंगे, लेकिन प्रत्यक्ष नहीं हो पाता, वचन नहीं हो पाता। ज़्यादातर साधकों के साथ यही होता है कि उसको हाथ लगा के चला जाएगा, ये वो करेगा, लेकिन वो प्रत्यक्ष नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आपको एक दिन याद रखना है, वार याद रखना है, जब गुरुवार को अमावस्या हो, जब ये आप गुरुवार को अमावस्या हो तब। और मित्रों ये ग्रहण से भी आपको अभी जो आ रहा है, ये गुरुवार आ रहा है, इस गुरुवार के बाद नहीं आप ग्रहण से ग्रहण तक शुरू कर सकते हो, मतलब कि ठीक है, ग्रहण से तीन चार दिन या सात दिन पहले आप शुरू कर सकते हो। खास दिन ग्रहण होगा तो उस दिन ये प्रत्यक्ष हो जाता है। साधना का ये सिस्टम रहता है मित्रों। हाँ, तो जब गुरुवार को अमावस हो ठीक है, जब किसी गुरुवार को अमावस हो तो शुक्रवार को, गुरुवार को अमावस हो और शुक्रवार को आपको ये साधना शुरू करना है। चंद्र जब प्रतिपद चंद्र जब उदय होता है, मतलब गुरुवार को अमावस होती है और जब शुक्रवार को सूरज निकलता है, ये चंद्र, उसको हम नौचंदी कह देते हैं। ठीक है, उस दिन से आपको ये परम करना है और गांव के बाहर जाकर कहीं ऐसा स्थान देखना है, या तो शमशान देख लीजिए अच्छा, या एक ऐसा ऐसा स्थान देखिए आप जिसमें जहाँ पर दूर दूर तक कोई आदमी ना हो, आपको भी ऐसा लगे कि वाकई में ये भूतनाथ मतलब भूत प्रेतों की जगह है। पुराना खंडर देख लीजिए, पुराना या तो कोई हवेली वगैरह वैसी चीज़ें देख लीजिए, या पुराना मतलब पुराना क्या वो गहरा कोई जंगल देख लीजिए, वहाँ पर ये साधना होगी सिद्ध। ठीक है, वहाँ पर क्या करना आपको, लोबान धूप जलाना है और ये मंत्र है, ये आपको इकतालीस बार ही पढ़ना है, ज़्यादा बार नहीं पढ़ना है, इकतालीस बार मंत्र जाप करना है। इकतालीस बार जाप करोगे करोगे तब तक वहाँ पर ये चीज़ आ जाती है, लोबान के धूप से खिंचती है ये, और इकतालीस बार मंत्र पढ़ोगे अपने आप वहाँ पर ये जो जिन होगा ये आ जाएगा। और ये ऐसी जगह ही प्रत्यक्ष होगा, आपको बता दूँ। ठीक है, आपके अंदर ऊर्जा नहीं होगी तो आप कहीं वो होगा उसका अस्तित्व है तो आप खींच नहीं पाओगे उसको, उसकी आपके अंदर ऊर्जा नहीं खींचने की तो खींच नहीं पाओगे। तो फिर आपको ये पहले दिन अनुभव नहीं होंगे जो नए जिन्हों के अंदर ऊर्जा नहीं उनकी बात कर रहा हूँ। और तो फिर ऐसा आपको लगभग सात दिन तक जारी रखना, सात दिनों के अंदर अंदर ये जिन प्रत्यक्ष हो जाता है, एकदम प्रत्यक्ष होगा। हरे कलर का होता है मित्रों, किसी को नीले कलर का भी आता है, एकदम प्रत्यक्ष होगा। प्रत्यक्ष होगा तो आप इसे बातचीत कर सकते हो, मतलब प्रत्यक्ष एकदम साक्षात। तो आप उससे तीन वचन ले सकते हो और, और उसे तरीका जो आपको करना वो ये इसी मंत्र, मंत्र से बुलाने का तरीका लेना है। मतलब वापस तो उसको कहना कि इस मंत्र को मैं इतने बार पढ़ूं तो आप प्रत्यक्ष जैसे अभी हुए वैसे ही वो प्रत्यक्ष होगा तो मतलब बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े काम ये करता है। ठीक है, अभी उधर जाके पश्चिम की ओर मुंह वगैरह करके करना, आपको बता दूं मुस्लिम साधनों में यही रहता है, पश्चिम या उत्तर जंगल में जाके करना। मंत्र ऊंची शोर में करे ताकि थोड़ी ऊर्जा और मतलब यूँ ग्रह पावरता के साथ पढ़िए, यानी कि डर के बैठे वहाँ पर जुबान तो तालु के चिपक गई और मंत्र जाप करे, ऐसा नहीं, एकदम थोड़ा धमक रख के करिए कि ऊर्जा जाएगी ना जैसे बाहर वैसे खींचेगा ये अपने आप सामने आके प्रत्यक्ष होगा। ठीक है, सात दिन लगातार। और पहले साधक जो नए साधक है एकदम उन्हों को सात दिन है, और जो पुराने साधक है जिन्होंने सिद्धियाँ करके रखी उनके लिए सिर्फ इकतालीस बार एक दिन पढ़ना है।
लेकिन ध्यान रहे, लोहबान का धूप ओरिजिनल होना चाहिए, ओरिजिनल लोहबान। ठीक है मित्रों, जय श्री राम, जय हनुमान बाबा।